दस ऐसे सब्जी जो आपको प्रति एकड़ में लाखों रुपए कमा के दे सकती है। दोस्तों, मेरे पीछे जो खेत है, देखिए खीरा लगा हुआ था और खीरा हम क्या किए, जड़ से उखाड़ दिए थे, पूरा पौधा मर गया है, सूख गया है। लेकिन जो झांकी था, जो मचान था, सेम टू सेम रखा हुआ है। तो उसी का हम बेनिफिट लेना चाहते हैं। उसी में हम जो खेती कर रहे हैं, उस खेती से गारंटी के साथ है कि कम से कम प्रति एकड़ में दो लाख से ऊपर का आमदनी मेरा होगा। उसका रेट कम रहेगा, लेकिन उत्पादन ज़्यादा होता है, जिस कारण से मेरे पोसाई पड़ जाएगा और दो लाख से ऊपर तक का हम उसमें फसल बेचेंगे। साथ ही साथ क्या है कि मैं जो लगा रहा हूँ इसमें देखिए, जो मेरा लागत है बिल्कुल कम है, क्योंकि ड्रिप लगा हुआ है, मल्चिंग लगा हुआ है, बेसल डोज दिया हुआ है और इसमें स्टेकिंग भी किया हुआ, झांकी भी लगाया हुआ है। हम जो फसल लगा रहे हैं उसके बारे में वीडियो के अंत में हम दसवें नंबर सब्जी के बारे में हम आपको बताएंगे, जानकारी देंगे। आप वीडियो को देख के समझ ही गए हैं कि आज हम कौन से विषय में बात करने वाले हैं। देखिए, मौसम पूरा कोहरा है, चारों साइड कोहरा हुआ है और धुंध गिर रहा है, साथ ही साथ हल्की हल्की बारिश भी हो रही है। तो ये जनवरी महीने का आज छः तारीख है और इस समय काफ़ी ठंड भी है। देखिए, तापमान जो है लगभग बारह तेरह डिग्री सेल्सियस तक आ चुका है, कहीं कहीं और कम भी है। तो इस समय पे किसान के मन में ये कन्फ्यूजन रहता है, ये भ्रमित रहते हैं कि हम अभी कौन सा सब्जी लगाएं। बहुत सारे किसान के पास खेती खाली है, खेत तैयार कर चुके हैं और मन में सोच रहे हैं कि क्या ऐसा फसल लगा, क्या सब्जी लगा जिससे कि हमको अधिक से अधिक आमदनी हो। यह एक ऐसा समय होता है कि फसल बिल्कुल ग्रोथ नहीं करता है और ग्रोथ नहीं करने का क्या होता है, उत्पादन भी कम होता है। तो इसी समय हमको ये चयन करना रहता है कि हम कौन सा फसल लगाए, मतलब कौन सा सब्जी लगाए जिससे कि हमारा उसका उत्पादन भले कम हो लेकिन रेट ज़्यादा रहे, जिससे कि हमको पोसाई पड़ जाए और प्रति एकड़ क्षेत्र में हमको अधिक आमदनी हो। तो मैं ऐसे दस सब्जी के बारे में, दस फसल के बारे में आपको बताने वाला हूँ, जिसका गारंटी के साथ मैं बता रहा हूँ कि आपको प्रति एकड़ में दो लाख से ऊपर तक आमदनी होगा। इसीलिए आप इसको बिल्कुल मत घबराइए, मेरे वीडियो को देखिए और मुझे सुझाव दिया हूँ उसके अनुसार आप खेती कीजिए। हंड्रेड परसेंट है कि प्रति एकड़ में आपको दो लाख से ऊपर तक आमदनी होगा। तो किसान भाई, अगर आप खेती करना चाहते हैं और मेरा वीडियो अभी आपको अच्छा लग रहा है, चाहे उपयोगी लग रहा है, तो वीडियो को अंत तक देखिएगा तो और क्लियर से आपको अच्छे से समझ में आ जाएगा। तो चलिए वीडियो को हम शुरू करते हैं। लेकिन शुरू करने से पहले आप सभी किसान भाई से मैं रिक्वेस्ट करता हूं, हमारे चैनल में अगर आप पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सब्सक्राइब करने के लिए देखिए जो लाल रंग का सब्सक्राइब लिखा होता है उसको दबाइएगा, बगल वाले घंटी बटन को भी दबा दीजिएगा, ताकि जो वीडियो हम अपलोड करते हैं, जो वीडियो बनाते हैं, उसको जब भी हम अपलोड करें तो उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुँचे, उसको देख के आप हमारे वीडियो का लाभ ले सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। मेरा नाम है नवीन और आप देख रहे हैं Kisan Office. तो देखिए हमारे पीछे बुआई हो रहा है, हम बहुत सिंपल तरीके से लगा रहे हैं। तो इस सब्जी के बारे में हम बताएंगे कि यह कौन सा सब्जी है, इसको कैसे लगाना है, इसका कितना बेनिफिट हो सकता है। लेकिन इस कड़ाका ठंड में सबसे पहला हम जो ले रहे हैं देखिए खेती, उसमें हम ले रहे हैं करेला। करेला अगर आप अभी लगा लिए और अगर सक्सेस हो गए तो हंड्रेड परसेंट है जो करेला है कम से कम चालीस से पचास रुपये प्रति के जी के हिसाब से बिकेगा।
तो करेला लगाना कैसे है देखिए, करेला लगाने के लिए आपको क्या करना है, जो वैरायटी है आपको वैरायटी ऐसे सेलेक्ट करना है जिसका उत्पादन ज़्यादा हो और जो कि बहुत पॉपुलर है और बारह महीना उसका खेती होता है। तो हम देखते हैं V N R N T सतहत्तर जो वैरायटी है, कई किसान इसका सजेशन करते हैं, कई किसान इसको लगाने के लिए बोलते हैं। इसका साइज़ भी अच्छा होता है, अगर मान लीजिए छः सात छः सात अच्छा फल हो जाता है तो एक किलो तक पहुँच जाता है। तो करेला लगाने के लिए आपको क्या करना है कि सेम जो हम खीरा लगाए थे, देखिए इस तरह का जैसे हम मक्का लगा हुआ है, चार फीट का दूरी रखना है, ठीक। और जैसे पीछे भी है सेम है, उसी में क्या करना है कि आपको जो ड्रिप है, एक एक फीट का ड्रिप है, एक एक फीट का जो नोजल होता है जहाँ पानी गिरता है ड्रॉप, वहाँ पर एक एक बीज आपको लगा देना है। लेकिन अभी अगर आप बीज लगाते हैं तो अंकुरण नहीं होता है। तो अंकुरण के लिए आपको क्या करना है कि बीज को ले लीजिए, हल्का गर्म पानी में कुछ देर के लिए फुला के रखिए, हल्का गर्म पानी में। फिर बीज को आप क्या कीजिए, किसी सूती कपड़ा में या तो जूट के बोरा में आप अच्छे से बाँध दीजिए और गोबर जहाँ पर कि गर्म रहता है वैसे जगह पर इसको रख दीजिए। लगभग आप अगर दो दिन रखते हैं, अड़तालीस घंटा तक रखते हैं तो देखेंगे उसमें से वो फट चुका होता है, धीरे से अंकुरण निकलता है और उसी बीज को लेकर आप सीधा लगा दीजिए। तो क्या होगा, आपको थोड़ा सा आप एडवांस में आ जाएंगे और बीज अच्छे से अंकुरण भी होगा और सही समय पौधा तैयार होगा। अगर आपके आसपास मान लीजिए नर्सरी है जहाँ की पौधा तैयार किया जाता है, तो वहाँ पर आप बीज दे के या तो सीधा पौधा आप वैरायटी बता के पौधा भी खरीद सकते हैं। लगभग आपको तीन से चार रुपया पौधा पड़ेगा। तो वो भी आसान तरीका है, बिना झंझट से पौधा ला के लगाएंगे तो लगभग काफ़ी आप 20 से 25 दिन एडवांस चलेंगे। लेकिन वो पौधा लगाने का समय पार हो गया, अभी आप बीज लगा दीजिए तो आपको बेनिफिट मिलेगा। तो पहला खेती होगा करेला। दूसरे नंबर पर हम आते हैं भिंडी। भिंडी हमारे एक पॉपुलर किसान है जिनका वीडियो मैं बनाया था, देखिएगा चैनल में जाके, वो खुद भिंडी लगा रहे हैं एक एकड़ में और उनका भिंडी लग भी चुका है और अंकुरण भी हो चुका है, दो पत्ता उसमें आ चुका है। तो भिंडी लगाने के लिए आप क्या कीजिए, भिंडी का भी सेम तरीका है, आप ऐसे ही चार फीट दूरी पे जहां आप खीरा लगाते हैं, आपका ऑलरेडी जैसे मान लीजिए मेरा देखिए ड्रिप सेट है, तो ये चार फीट पे ऑलरेडी ये सेट किया हुआ है। तो इसी में आप क्या कीजिए, पाइप लेटर लगा दीजिए और लेटर में क्या कीजिए कि एक छेद में आप दोनों साइड, जैसे कि मैं मक्का लगाया हूँ, जहाँ एक फीट का यहाँ पर दोनों साइड से आप एक एक पौधा लगा दीजिए। तो एक एक फीट में नोजल है तो एक एक फीट में दोनों साइड से आप लगा सकते हैं, एक नोजल में दो साइड से लगा दीजिए। तो इस प्रकार से आप भिंडी लगा सकते हैं। भिंडी एक भिंडी अगर अभी आप लगाते हैं तो देखिए अंकुरण होने में तो समस्या होता है, लेकिन धीरे से जब अंकुरण हो जाएगा पौधा ग्रोथ नहीं करेगा। लेकिन जैसे ही आपका पंद्रह जनवरी जब मकर संक्रांति खत्म हो जाएगा, उसके बाद क्या होता है, धीरे धीरे टेम्परेचर बढ़ने लगता है, आपका पौधा भी बहुत तेज़ी से बढ़ने लगेगा। और अगेती भिंडी करने से क्या होता है, मार्केट में भिंडी आपको बिल्कुल नहीं मिलेगा, साठ से अस्सी रुपये तक आपका भिंडी बिकेगा। अगर अच्छा उत्पादन हो जाता है, पौधा बना लेते हैं तो गारंटी है दो लाख से ऊपर आप प्रति एकड़ में भिंडी बेचेंगे।
तो ये तो दो फसल हो गया। अब तीसरे फसल में आते हैं तरबूज। तरबूज देखिए सभी किसान लगभग अभी लगाएंगे और तरबूज का गारंटी होता है कि हाँ बिकता ही है, क्योंकि अभी अगर आप तरबूज लगाते हैं तो नब्बे दिन में हार्वेस्टिंग हुआ, मतलब आज जनवरी हो गया, जनवरी फरवरी मार्च, और मार्च में हार्वेस्टिंग हुआ तो मार्च के समय आपका जो हमारे मुसलमान भाई है उनका त्यौहार त्यौहार आता है, जो कि आपका रोज़ा चलता है आपका अभी मार्च से लेके अप्रैल तक, मतलब ग्यारह मार्च से लेके आठ अप्रैल तक ये चलेगा। और उसके बीच में क्या होता है, वो फास्ट रहते हैं, उपवास रहते हैं और केवल फल आहार ही करते हैं। अगर आपका तरबूज उस टाइम हार्वेस्ट हो जाता है, मार्केट में जाएगा तो गारंटी है कम से कम आठ रुपये से ऊपर ही बिकेगा। अगर आठ रुपये से ऊपर बिकता है तो एक एकड़ में तीन लाख का तरबूज गारंटी आप बेचते हैं और गारंटी बिकेगा, बिकता ही है। लेकिन अगर रेट कम हो जाता है, मान लीजिए दो रुपया तीन रुपया, फिर भी आप दो लाख तक का उसमें बेच सकते हैं। तो तरबूज लगाने आपको क्या करना है, तरबूज का भी दूरी सेम रहता है, इतना ही चार फीट का दूरी रहता है लाइन से लाइन। और उसमें आपको क्या करना है कि जो नोजल है, नोजल के पास एक एक करके आप तरबूज उसमें लगाना है, क्योंकि वो झाड़ी हो जब बढ़ जाता है, अगर अच्छा फर्टिलाइजेशन देते हैं, अच्छा फर्टिगेशन करते हैं तो झाड़ी बढ़ जाता है, पूरा खेत में फैल जाता है। और तरबूज देखिए कई वैरायटी होता है, एक एक प्रकार का वैरायटी है जो कि बड़ा होता है, आठ से दस किलो होता है, कुछ होता है जो कि तीन से चार किलो होता है, कैप्सूल साइज में छोटा छोटा होता है। अलग अलग जगह अलग अलग डिमांड है। देखिए बड़ा साइज जो होता है ठेला में बिकता है, उसको काट काट के डिजाइन से बेचते हैं, तो उसका भी ठेला में अच्छा मांग है। जो छोटा है घर में लोग अपने लिए तीन चार किलो अपने घर में यूज करने के लिए उसको ले आते हैं। तो आप अपना मार्केट देख के, अपने आसपास का मार्केट देख के डिसीजन ले सकते हैं कि कौन सा तरबूज लगाना बेटर रहेगा। तो हमारा तीन फसल देखिए खत्म हो गया। इसके बाद हम आते हैं देखिए बरबट्टी। बरबट्टी एक ऐसा फसल है जिसमें लोग नज़रअंदाज करते हैं, लोग ध्यान नहीं देते हैं, सोचते हैं यार बरबट्टी क्या लगा, हम महंगा सब्जी लगाएंगे। लेकिन बरबट्टी एक दो किसान ऐसा है, देखिए हमारे यहाँ लगा था इस बार तीस रुपया बत्तीस रुपया तक थोक में बेचे हैं बरबट्टी, और पूरा नहीं पाया, ऐसा कंडीशन था। मेरे यहाँ खुद एक किसान है, मेरे रिश्तेदार में भैया है, वो लगाए थे तो तीन लाख का एक एकड़ में बरबट्टी बेच दिए। सोचिए होता क्या है, उत्पादन आपको कम होगा, मान लीजिए एक एकड़ में अगर लगाते हैं तो चार कुंटल पाँच कुंटल ही निकलेगा, लेकिन डेली निकलेगा, उसको तोड़ते रहना पड़ेगा, आसपास के मंडी में आपको बेचते जाना है, बस आसपास आपका मंडी सुविधा होना चाहिए। तो बरबट्टी आप लगाते हैं तो देखिए बरबट्टी मैं सजेशन करूंगा कि एक वैरायटी हमारे यहाँ जो कि आपका अंकुर का हरी नाम से है, गजब का उत्पादन है। देखिए वीडियो में उसको आपको शो भी कर रहा है, उसका उत्पादन ज़बरदस्त है। उसको लगाएंगे और बिना झांकी वाला बरबट्टी है, लेकिन उसमें थोड़ा सा झांकी देना पड़ता है, झांकी अगर देते हैं तो ऊंचा तक होता है और लंबे समय तक फल देता है। आकार उसका छोटा होता है, ठीक, लेकिन उसमें मांस भरा होता है, लोग उसको भुंजी खाने में मतलब काफ़ी पसंद करते हैं। शादी ब्याह में क्या करते हैं उसका आपका मिक्स वेज मिक्स वेज में उसका ज़्यादा उपयोग करते हैं। इसको बरबट्टी को अगर लगाते हैं तो आप मान लीजिए एक एकड़ में गारंटी है कि दो लाख से ऊपर का आमदनी होगा आपको, बीस रुपये से ऊपर रेट रहेगा। अगर आप अभी लगा देते हैं तो लगभग पैंतालीस दिन में उसका उत्पादन शुरू हो जाएगा। जो जिस समय का अगर शादी सीजन अगर शुरू हो जाएगा और उसका डिमांड भी बढ़ेगा और उत्पादन भी अगर अच्छा होता है तो गारंटी है आपको दो लाख से ऊपर तक आमदनी होगा।
तो दोस्तों ये हो गया हमारा, सबसे पहले हम बात किए करेला, भिंडी, तरबूज, बरबट्टी, चार फसल हम बोल चुके हैं। अब पाँचवें नंबर पे हम आते हैं, देखिए टमाटर। टमाटर क्या है, देखिए टमाटर का रेट आप अंदाज़ा नहीं लगा सकते हैं कि कब कितना रहेगा। गर्मी के समय टमाटर के रेट गया दो सौ रुपया, मतलब आप मान लीजिए जून और जुलाई के बीच में टमाटर का रेट क्या था, लगभग लगभग दो सौ रुपया, माने डेढ़ सौ, दो सौ, डेढ़ सौ, दो सौ ऐसा रेट कंटिन्यू चलता रहा। तब जाकर डाउन होते होते सितंबर अक्टूबर डाउन होते होते अचानक से फिर डाउन हो गया, तीन रुपया चार रुपया तक टमाटर गया। फिर क्या हुआ, उसके बाद कुछ दिन बाद फिर से बीस रुपये बाईस रुपये प्रति किलो हिसाब टमाटर के रेट बढ़ने लगा। अभी भी लगभग उसी रेट वही रेट चल रहा है। इसीलिए टमाटर अगर आप लगाते हैं तो ग्राफ्टेड टमाटर लगाइए, कोई भी अच्छा वैरायटी का ग्राफ्टेड तैयार कर लीजिए और ग्राफ्टेड टमाटर ही लगाइए। ग्राफ्टेड टमाटर अगर लगाते हैं आप तो लंबे समय तक फल देता है, और लंबे समय तक फल देने से क्या होता है कि रेट आपको कभी पकड़ाया मान लीजिए तो आप पूरा वसूल आपका हो जाएगा। तो अभी अगर आप टमाटर लगाते हैं तो मान लीजिए अभी आप नर्सरी करने के लिए बोल देते हैं तो लगभग 40 दिन में नर्सरी आपका तैयार हो जाएगा, पौधा तैयार हो जाएगा। मतलब जनवरी फरवरी, 10 फरवरी तक आपका पौधा तैयार हो जाएगा। 10 फरवरी में जैसे पौधा आप ट्रांसप्लांटिंग करेंगे तो जस्ट अप्रैल के आसपास जाके आपका उत्पादन देना शुरू करेगा। एक पिकअप आएगा, मतलब उत्पादन का पिकअप हो जाएगा, मतलब सबसे हाईएस्ट पिकअप देना, हाईएस्ट उत्पादन देना उस समय शुरू करेगा। और मैं जितना दिन तीन चार तीन चार साल से देख रहा हूँ कि अप्रैल महीना में जो टमाटर का रेट है, जब भयंकर गर्मी पड़ने लगता है तो तीस रुपया से ऊपर ही रहता है। यहाँ तक कि 2021 में, अप्रैल 2021 में उसका जो रेट था चालीस रुपया, पैंतालीस रुपया, पचास रुपया तक बिका है आपका टमाटर। 2022 में भी चालीस रुपया, पैंतालीस रुपया तक बिका है और इस साल तो कंटिन्यू रेट बढ़ा ही था। इसीलिए अभी आप अगर टमाटर लगाते हैं तो एकड़ में मान लीजिए पाँच से छः लाख तक आपका उत्पादन गारंटी। अगर आप तीस रुपये भी थोक बेच रहे हैं, मान लीजिए सात सौ आठ सौ रुपये आप गैलन में अगर बेच रहे हैं, फिर भी आपको गारंटी है कि चार से पाँच पाँच लाख तक का उत्पादन हंड्रेड परसेंट गारंटी आप टमाटर से ले सकते हैं। लेकिन आप ग्राफ्टेड टमाटर लगा, ग्राफ्टेड टमाटर लगाने से क्या होगा, आपका पौधा का रेट महंगा पड़ेगा, बारह तेरह रुपये तक कर एक पौधा का रेट पड़ेगा, लेकिन रोग नहीं लगेगा, उत्पादन ज़्यादा होगा, लंबे समय तक फल देगा, जिससे आपको मार्केट में रेट आप ले सकते हैं। ये हो गया टमाटर। दोस्तों हम छठवें नंबर पे जो हम फसल के बारे में बात कर रहे हैं, जो सब्जी के बारे में बात कर रहे हैं, उसका नाम है बैगन। बैगन का जो डिमांड होता है मार्केट में, देखिए जैसे जैसे उत्पादन होता है उसका रेट भी उसी तरह से घटता बढ़ता रहता है। अगर हम देखेंगे जुलाई अगस्त में, तो जुलाई अगस्त में बैगन का अच्छा रेट था, सितंबर एक दो तारीख तक तो तीस बत्तीस रुपये करके भी बैगन बिका था। लेकिन कुछ दिन बाद जैसे अक्टूबर आया, अक्टूबर नवंबर में क्या उसका रेट अचानक से डाउन हो गया। मतलब उस समय क्या होता है कि लगभग सभी किसान लगाते हैं और मार्केट में ज़्यादा आपका सब्जी आता है, ज़्यादा बैगन आता है, तो उसका डिमांड मतलब उसका सप्लाई ज़्यादा होता है, जिसका क्या होता है रेट कम हो जाता है। तो आपको देखना यह है कि अभी क्या स्थिति है। तो अभी ये अगर अगर आप ग्राफ्टेड बैगन के लिए ऑर्डर कर देते हैं और पौधा लगाते हैं तो लगभग दस फरवरी दस फरवरी के आसपास आप रोपाई करेंगे, ट्रांसप्लांटिंग करेंगे, तो उसका उत्पादन होगा अप्रैल में, और अप्रैल में अगर उत्पादन होता है तो इतना समझ लीजिए कि आपका उसका रेट भी ज़्यादा रहेगा। कारण यह है कि उस समय गर्मी बहुत ज़्यादा रहता है और किसान के पास सिंचाई का सुविधा कम हो जाता है, पानी कम हो जाता है। तो कुछ एक किसान के पास ही खेती का साधन रहता है और खेती करते हैं। तो मार्केट में क्या होगा, सप्लाई कम होगा तो उसका रेट भी ज़्यादा रहेगा। तो आप बैगन लगा सकते हैं, लेकिन बैगन अगर आप लगाते हैं तो बैगन में जो उकटा रोग है, मतलब जो विल्ट डिजीज लगता है, बहुत ज़्यादा लगता है, जिस कारण से पूरा फसल नष्ट हो जाता है। तो आपको ध्यान देना है कि किस तरह से उसका आप बचाव कर सके और ग्राफ्टेड बैगन ही लगाइए, जिससे क्या होगा, रोग भी कम लगेगा, उत्पादन भी ज़्यादा होगा और लंबे समय तक आपका उत्पादन भी देगा। तो छठवां सब्जी हमारा ख़त्म हो गया। हम सातवें नंबर पर आते हैं, हमारा लौकी लेते हैं हम। लौकी देखिए क्या होता है कि अभी अगर आप लगाते हैं तो इतना ज़्यादा ठंड है कि वो अंकुरण ही नहीं होगा। जिस तरह से करेला है उस तरह से लौकी भी है। लेकिन आप अंकुरण अगर कर लेते हैं, जैसे कि मैं करेला का बताया था, उस तरह से अंकुरण अगर आप कर लेते हैं तो अंकुरण करके एक एक बीज को अगर लगाते हैं तो मान लीजिए आठ से दस दिन में अंकुरण हो जाएगा, पत्ती आना शुरू हो जाएगा। कहीं सो आपको पंद्रह जनवरी तक बचाना है और पंद्रह जनवरी के बाद धीरे धीरे तापमान बढ़, बढ़ना शुरू होता है तो आपका धीरे धीरे पौधा भी बढ़ेगा। अगर लौकी पौधा आप बना लेते हैं तो गारंटी है कि दस रुपये से प्रति किलो ऊपर आपका पौधा लौकी बिकेगा। एक लौकी लगभग आठ सौ से एक किलो के बीच में आपको बेचना रहता है। तो एक एकड़ में आप दो लाख से ऊपर का लौकी आसानी से बेच सकते हैं, लेकिन आपको पौधा तैयार करना अच्छे से उसका खेती करना है। तो ये हो गया हमारे पास सातवां फसल। आठवें नंबर पे हम लेते हैं खीरा, जो कि मेरा पहले से लगा हुआ है और मेरा टारगेट भी है कि मैं बहुत ज़्यादा मात्रा में खीरा लगाऊं। जैसे मैं बताया हूं कि एक दिन में मेरा कम से कम पाँच पिकअप खीरा जाना चाहिए। उसके लिए मेरा एक जगह और प्लाट है, मेरा निजी प्लाट है, जिससे तैयारी हो चुका है पाँच एकड़ में लगभग, वहाँ लगाऊंगा। लेकिन अभी अगर आप लगाना चाहते हैं, मैं तो फंसा हुआ देखिए टमाटर मक्का लगा चुका हूँ इधर मैं, और इधर अभी मैं दूसरा खेती भी कर रहा हूँ। लेकिन उधर एक एकड़ है, उसमें मैं खुद खीरा लगाने वाला हूँ। तो अगर आप अभी खीरा लगा सकते हैं तो खीरा आपको लगाना है बहुत ही नाजुक तरीका से, देखिए उसको देख रेख बहुत मतलब ध्यानपूर्वक देख रेख करना है। खीरा भी अगर लगा देते हैं तो अंकुरण होने कम से कम आपको आठ से दस दिन लग जाएगा और पत्ती खिलते खिलते पंद्रह दिन लग जाएगा। तब तक जनवरी, पंद्रह जनवरी पार हो जाएगा। पंद्रह जनवरी जैसे पार होगा तो गर्मी बढ़ने लगेगा तो खीरा पौधा आपका बढ़ने लगेगा। तो उसी बीच में आपको ध्यान रखना है कि कैसे हम पौधा को बहुत तेज़ी से बढ़ाएं। सल्फर का इस्तेमाल करना है और कई ऐसे माइक्रो न्यूट्रिएंट है उसका इस्तेमाल करना है, ह्यूमिक एसिड का इस्तेमाल करना है, जड़ों को ज़्यादा वृद्धि करवाना है। इस प्रकार से थोड़ा सा आपको देख रेख करके खीरा पौधा अगर तैयार कर लेते हैं तो खीरा का रेट भी ज़बरदस्त रहेगा, क्योंकि जो अगेती खीरा करेगा, जिसका मार्केट में पहला खीरा आएगा, उसका रेट गारंटी है कम से कम बीस रुपये से ऊपर प्रति किलो रहेगा। इस प्रकार से खीरा खेती भी करके आप अगर बीस रुपये से ऊपर प्रति किलो रहा तो कम से कम तीन लाख से ऊपर आप तीन लाख रुपये से ऊपर प्रति एकड़ में खीरा बेच सकते हैं। लेकिन अगर मान लीजिए दस रुपये तक भी रहा फिर भी आप डेढ़ से दो लाख तक का खीरा बेच सकते हैं।
तो ये हमारा हो गया देखिए आठवां नंबर का। अब आते हैं नौवां नंबर में, देखिए आप कौन सा हम फसल बता रहे हैं। नौवें नंबर पर जो फसल का हम जानकारी आपको दे रहे हैं वो है मिर्च। मिर्च एक ऐसा फसल है कि जिसको अगर आप लगा देते हैं कम से कम छः से सात महीना, आठ महीना तक उसमें से आप फसल ले सकते हैं और अच्छा देख रेख अगर करते हैं तो पूरा वर्ष भर उसमें से फसल ले सकते हैं। मिर्ची एक ऐसा फसल है जो कि आपको साल भर फल देते रहता है कंटिन्यू, अच्छा देख रेख अगर करते हैं तो जब भी आपको रेट पकड़ा है तो आपको वसूल करके दे के ही जाएगा। तो मिर्च लगाने के लिए आप अभी नर्सरी आप घर में कर सकते हैं, पौधा भी आपको मार्केट में मिल जाएगा, ऑर्डर ऑर्डर करते हैं। लेकिन मैं बता रहा हूँ कि कम खर्च में आप घर में नर्सरी तैयार कीजिए और अच्छे से लगाइए। मिर्च में जो भी आपका बेसल डोज वगैरह देना है, बेसल डोज अच्छे से दीजिए। तो मिर्च अगर अभी अगर आप लगाते हैं तो मान लीजिए लगभग साठ दिन में, तीस दिन में तो आपका पौधा तैयार होगा, लगा देते हैं, मतलब नब्बे दिन बाद आपका क्या होगा कि फल आना शुरू हो जाएगा। तो जनवरी, फरवरी, मार्च, एक अप्रैल से फल आना शुरू हो जाएगा। तो उस समय गारंटी है कि हरा मिर्च अगर मार्केट में जाता है तो कम से कम साठ से सत्तर रुपया थोक में मिर्च जाएगा और उस समय से कंटिन्यू आपको अक्टूबर नवंबर तक वो मिर्च उत्पादन देते रहेगा। तो बीच में कभी भी, जैसे बीच में इस साल क्या हुआ कि साठ रुपये, सत्तर रुपये, अस्सी रुपये तक भी मिर्च बिका है। तो अच्छे से अगर खेती करते हैं, पौधों का देख रेख करते हैं तो मिर्च भी क्या है कि तीन लाख से ऊपर प्रति एकड़ में आपको आमदनी दे के ही जाएगा। अब आता है देखिए हमारा जो टॉप टेन में दसवें नंबर पर जो सब्जी था वो हम लगा रहे हैं। देखिए ये है कोहरा। मैं कुछ नया तरीका अपना रहा हूँ, इसलिए अपना रहा हूँ क्योंकि मार्केट में बिल्कुल बाकी लोग करेला लगा रहे हैं, खीरा लगा रहे हैं, बरबट्टी लगा रहे हैं, आपका भिंडी लगा रहे हैं, लौकी लगा रहे हैं, लेकिन इस चीज़ किसी को और ध्यान नहीं है। हमारे एक किसान है, मेरा खुद भांजा है, वो खुद लगाया है, छोटा जगह में लगाया था, लगभग दस दस डिसमिल आसपास में। ज़बरदस्त फलन है जो वैरायटी में लगा रहा हूँ, ये आपका अंकुर का भीम है, मतलब हर गांठ में फल आया है। वो खुद उसको देख के अभी दो एकड़ में वो खुद कोहरा लगा रहा है। तो उसी को देख के मैं सोचा कि मेरे पास भी जब प्लॉट खाली है लगभग डेढ़ एकड़ का और मेरे को कोई खर्च करना नहीं है, सेम टू सेम है, तो इसमें मैं क्या किया कि अच्छे से खुदाई कर लिया, जो जगह है उसको खुदाई किया, उसमें इतना करके आपका जो बकरी का जो खाद था उसको डाल दिया और साथ में सुपर खाद, सुपर फॉस्फेट मिला दिया, हल्का से यूरिया डाल के उसको मिला के एक एक बीज उसमें लगा दे रहा हूँ। तो कोहरा लगाने से फ़ायदा ये हुआ कि लगभग एक से डेढ़ किलो का जो साइज होता है, जिसको हरा सब्जी हम बोल सकते हैं, मार्केट में जाएगा तो गारंटी के साथ मेरा मन में जो बता रहा है, और धोखा हो तो अलग बात है, कि दस रुपये से ऊपर थोक में बिकेगा। तो इस अनुसार से मैं देखा कि मेरा कम खर्च में मेरे को मान लीजिए बीज में ही जो चार पाँच हज़ार खर्च हो रहा है और जो मजदूर में खर्च हो रहा है, इसमें क्या है कि खाद का, जैसे खीरा में जितना खाद लगता है, जितना फर्टिगेशन करना पड़ता है, इसमें उतना ज़रूरत नहीं पड़ता है। तो उस हिसाब से अगर देखा जाए तो मेरे को लगता है दस से पंद्रह हज़ार के खर्च में मेरा खेती हो जाएगा और कम से कम मैं बता रहा हूँ कि दो लाख से ऊपर यह सब्जी मेरा बिकेगा गारंटी के साथ। आगे का अपडेट मैं आपको बताऊंगा। तो किसान भाई हम जानकारी दिए हैं, वीडियो बहुत लंबा है, इसमें कोई दिक्कत नहीं है, आप एक एक जानकारी को देख सकते हैं कैसे लगाना है, ठीक, और कौन सा सब्जी लगाना है आप खुद अपना विवेक से अपना चयन करके अपना निर्णय लेके सब्जी लगाइए। मैं आपको गारंटी देता हूँ कि आपको अच्छा आमदनी होगा, लेकिन आपको ध्यान देना है, ये नहीं कि आप लगा के घूम रहे हैं तो ऐसा नहीं होगा, उसके खेती के पीछे पड़े रहना है, उसको ध्यान रखना है। तो ठंड के समय आसानी से खेती करना संभव नहीं है।
तो दोस्तों हम जो जानकारी दी है, अगर आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा। चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।